नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल व्यस्वी फूर्ट सफारी में स्वागत है और आज हम आपके लेकर आए हैं दिवाली पे जो खील बिखती हैं उनको बच्चे खाते नहीं है तो हमने सोच है उसको एक नमकीन के रूप में बना दिया जाए तो अब हमने खील लेंगे और खील में नमकीन के साथ इसको यूज करेंगे तीवाली की खीले को इसका इस्तवान घर पे नहीं करता है बच्चे भी नहीं खाते हैं तो इस खील को हमने चांट के रूप में बनाया है आप भी इसको बना कर खा सकते हैं तो चलिए अब हम इसकी शुरुआत करते हैं चा यह दिवाली पर खेल बन आती हैं, इनको कोई भी नहीं खाता है, बच्चे बिल्कुल भी नहीं खाना प्रसंते हैं, लेकिन इस तरह की चांड बनाएंगे, तो उनको बहुत अच्छी लगती है, बहुत प्यार से खाते हैं, तो अब यह हमाई खेल अच्छी तरसे तर जाएं यादता लेंगी ठीक है, और फिर इसमें हम जैसे जैसे मिसाले वगईर i sliced कर सकते हैं, अब जैसे कीब करने चाहिए इसकीब कर सकते हैं, और अगर आप इसमें कुछ एड़ान करना चाहिए तो वो भी करते देख सकते हैं, और हमको यह चांट कैसी लगी है, आप हम इसको या नमकीन कह सकते हैं आप इसको चार्ट ना कहकर क्योंकि चार्ट मुद भूसा ही चीज़े आती हैं यह सिंपल नमकीन है एक तरह से देखा जाए तो अब हम अब इसको भी निकाल लेंगे और हमाई वीडियोस को आप लाइक करते रहें शेयर कीज़ेगा अपने दोस्तों के साथ और जिसने हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्यार जो नए आया है उसके लिए उनको धन्यवाद है और अब हम इसको ठंड़ा होने के बाद एक बाल में लेंगे इसको जितना चैनल ले सकते हैं अभी हम पहले थोड़ा ले रहे हैं इसमें फिर हमने खट्टा मीठा नमकीन डाल दिया है अब इसको चलाएंगे हमें थोड़ी कम लगी तो हम इसमें और इसको एड़ करेंगे भी इस तरह से आप भी कर सकते हैं देखें कितना प्यारा लग रहा है भी अब इसमें आप अपने स्वात के अनुसार हम इसमें नमक लेंगे जो कि हमने कला नमक लिया है भी जीरा पाउडर लिया है हम खटाए भी ले सकते हैं इसमें आप इसमें हमने प्याज वगर नहीं डाली उसका अब ध्यान रखिएगा और हम इसको मिक्स कर देंगे और इतने जट पर तेयार होने वाले यह नमकीन है खील की नमकीन बच्चों को बहुत अच्छे लगेगी बच्चे बैसे तो दिवाली पर इसको नहीं खाते हैं क्योंकि मीठे वगरे मन अलगे रहते हो इसको इस तरह से वो ज़रूर जट पट खा जाएंगा उनको पता भी निचे लगा कि यह नमकीन कैसे बनी और कहां से तयार की है तो इसी तरह साब इसको खाईए बनाईए और लोगों को भी खलाईएगा देखे कितनी प्यारी लग रही है हमाय चैनल को सब्सक्राइब किजएगा वीडियो को लाइक करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको जी नमकीन कैसी लगी है आप इसमें और क्या क्रिवटी कर सकते थे जो आपने करी है वो भी हम जरूर बताएं बाग में कमें करके तो आगे की वीडियो में हम इसी तरह मिलते रहेंगे हमाय चैनल को सब्सक्राइब किजएगा और जो बैल का आइकन है उसको भी दवाते रखी जिससे हमाई वीडियो जब भी हम डालेंगे तो आपको सबसे पहले इसके न्यूस मिल जाएगा नोटिफिकेशन आपके पहुंच जाएगे नमस्कार सास्त्रेकार